अगर हर महीने जमा होने वाला आपका प्रोविडेंट फंड यानी PF साल भर में ढाई लाख रुपए से ज्यादा हो जाता है तो अब उस पर मिलने वाला ब्याज Income Tax के दायरे में आएगा। सरकार ने अब PF जमा पर मिलने वाले ब्याज पर टैक्स के लिए नियम बना दिया है। इस नियम को हम आपको यहां समझा रहे हैं। आपको बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वित्त वर्ष 2021-22 का बजट पेश करते समय ही यह ऐलान किया था कि PF में अगर किसी का कंट्रीब्यूशन 2.5 लाख रुपए से ज्यादा का होता है तो ऐसे लोगों को इससे मिलने वाले इस ब्याज आय पर टैक्स देना होगा। अब Central Board of Direct Tax ने इसको लेकर Notification जारी कर दिया है और इस Notification के मुताबिक टैक्सेबल ब्याज की Calculation के लिए Employees Provident Fund Organisation के द्वारा Provident Fund Account के भीतर एक अलग Account खोला जाएगा। यानी ऐसे लोगों का दो तरह का PF Account होगा। टैक्स मामलों के एक्सपर्ट बलवंत जैन कहते हैं कि किसी साल में PF में 2.5 लाख रुपए के अतिरिक्त जो कंट्रीब्यूशन होगा वो दूसरे Account में जाएगा। इस पर जो ब्याज से कमाई होगी उस पर व्यक्ति के अपने टैक्स स्लैब के मुताबिक टैक्स कट जाएगा। यही नहीं, अगर कोई ये सोच रहा है कि किसी साल PF से निकासी कर वो अपना टैक्स बचा लेगा तो ये भी संभव नहीं हो सकेगा, क्योंकि PF की निकासी पिछले वर्षों में जमा रकम से की जाएगी, उस साल जमा होने वाली रकम से नहीं। ध्यान रहे, PF जमा पर नहीं ब्याज पर टैक्स लगेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना होगा कि यहां बात PF जमा पर मिलने वाले ब्याज पर टैक्स की हो रही है। PF के कुल जमा पर तो आपका एम्प्लॉयर पहले ही नियम के मुताबिक टैक्स काटता है और आप जो Income Tax रिटर्न भरते हैं उसमें इसका विवरण होता है। आयकर की धारा 80C के तहत सिर्फ 1.5 लाख रुपए तक का ही PF जमा Income Tax फ्री है। उससे ऊपर जो भी अतिरिक्त रकम होगी वो आपके टैक्सेबल इनकम में जुड़ जाएगी। कब से लागू होगा ये नियम? CBDT ने कहा है कि नए नियम 1 अप्रैल 2022 से प्रभावी हो जाएंगे। यानी CBDT की ओर से जारी Notification के मुताबिक PF में 31 मार्च 2021 तक EPFO सब्सक्राइबर की ओर से किया गया कोई भी कंट्रीब्यूशन नॉन टैक्सेबल रहेगा। फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के बाद PF अकाउंट्स पर ब्याज की Calculation अलग-अलग की जाएगी। अलग खाते में क्या होगा? तो अगले साल से होगा ये कि अगर किसी का एक साल में PF का कंट्रीब्यूशन 2.5 लाख रुपए से ज्यादा होता है तो 2.5 लाख रुपए से ऊपर उसकी जो भी कंट्रीब्यूशन होती है उसे और उस पर मिलने वाले ब्याज को एक अलग खाते में रखा जाएगा। इस खाते में उसे जो भी ब्याज मिलेगा उस पर उसे टैक्स देना होगा। PF Account में हर साल 2.5 लाख रुपए तक कंट्रीब्यूशन पर इंटरेस्ट फ्री ब्याज की लिमिट प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों के लिए ही है। सरकारी नौकरी वाले लोगों के 5 लाख रुपए तक के डिपॉजिट से होने वाली ब्याज आय पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। हालांकि सरकार का यह भी कहना है कि 2.5 लाख रुपए तक सालाना PF कंट्रीब्यूशन करने वाले लोग देश में सिर्फ 1% हैं, इसलिए इसका ज्यादा लोगों पर असर नहीं होगा।
ये नियम उन कुछ ऐसे बड़े खिलाड़ियों को रोकने के लिए लगाया गया है जो करोड़ों रुपए PF में जमा कर उस पर टैक्स फ्री ब्याज हासिल करते हैं।